मैं रामक्रिंट सर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आज जो हम lecture वीडियो बना रहे हैं वो actually आपको calculator से किस तरह से equations को solve करना है उसके लिए बना रहे हैं जैसे यहाँ पर कोई भी जो equation होता है जैसे 2x plus 3y is equal to 19 या 3x plus 4y is equal to 26 यह जो equation है इस equation को कैसे solve करें using calculator ना उसको समझने की बात है इस equation को समझने के लिए पहले हम थोड़ा सा कुछ brief कर देते हैं सबसे उपर अगर आप देखें a1x plus b1y जो भी हमारा equation होता है वो इस form में होता है a1x plus b1y is equal to c1 और a2x plus b2y is equal to c2 तो अगर इन दोनों equation को आप compare करें तो जो पहला equation है उसमें a1 की value कितनी हो जाएगी तू हो जाएगी किने यह बताऊ और b1 की value कितनी हो जाएगी 3 हो जाएगी हाण आर c1 की value कितनी हो जाएगी 19 हो जाएगी जो calculator में actually मागेगा रहे वी वे इसment की वगैटवह हमारा कितना है 3 है B2 हमारा कितना है? 4 है C2 हमारा कितना है? 26 है तो अब यह जो हमारे पास value जब लेबल है इसको अगर हम calculator में किस तरह से input कर सकते हैं और फिर कैसे value आएगी उसको हम लोग देख सकते हैं ठीक है न? इसी चीज़ को हम आगे अब calculator की सहायता से करने जा रहे हैं अब हमें equation में कैसे पहुंचेंगे? equation कैसे solve करें? जिसे normal हमें calculation करने है जैसे आपको 5 और फिर plus 3 करना है तो 5 plus 3 आप करेंगे फिर equal पर आप click कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा? आपको 8 मिल जाएगा यह तो आसान काम है लेकिन actually में हम क्या करना चाह रहे है हम करना चाह रहे है equation को solve करना तो सबसे पहले तो उसके लिए हमें कहा जाना पड़ेगा? थोड़ा सा आगे बढ़ना पड़ेगा यहाँ पर एक button लखा हुए mode mode के नीचे जो button उसको click किया हमने तो option क्या दिखाए दे रहा? compound and complex compound और complex को आप छोड़िए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं उसी mode को आप बार-बार click कर रहे हैं तो कुछ options और बदलना है equation मिल गया EQN मतलब equation हाना equation के नीचे number क्या लिखा है? 1 हम क्या करेंगे? यहाँ पर 1 को प्रेस कर देंगे जब हमने 1 को प्रेस किया तो दो चीजे आ रहे है unknown दो unknown का है या तीन unknown का है तो equation को अज़रा याद करिए equation में X और Y दो unknown है इसका मतलब हमें unknown को stall करना है तो हम क्या करेंगे? unknown अब unknown में 2 unknown है तो उसके नीचे 2 लिखा है आप बटन 2 को क्लिक करेंगे है ना? तो 2 को क्लिक किया हमने जब 2 को हमने क्लिक किया तो वही हमें values मांग रहा है A1, B1, C1, A2, B2, C2 हैना? यह हमको मांग रहा है तो देखो धर्ध्यान से यहाँ देखो A1 की value 2 है B1 की value 3 है C1 की value 19 है यहाँ पर value put करें तब यहाँ पर A1 लिखा है तो आप सीधे type कर दीजे A1 की value कितनी थी? 2 थी, आपने 2 type किया और equal कर दियो तो A1 की value 2 होगे B1 मांग रहा है B1 की value कितनी डालनी है आपको? 3 डालनी है 3 आपने press किया और equal कर दिया equal किया आपने और तो C की value मांग रहा है C1 की value C1 की value कितनी थी? 19 थी, आपने यहाँ पर क्या press किया? 1 और 9 1 9 प्रेस किया और इसको भी आपने क्या कर दिया? equal कर दिया फिर A2 की value मांग रहा है A2 की value कितनी है? 3, B2 की value 4, C2 की value 26 तब ऐसे हम कर दिया A2 की value 3 है इसको equal कर दिया B2 की value कितनी है? 4 है इसको भी हमने क्या कर दिया? equal कर दिया C2 की value कितनी है? 26 है इसको भी हमने क्या कर दिया? 26 को हमने equal कर दिया जब equal कर दिया तो X की value कुछ आई है X की value कितनी आई है? 2 हमने यह आप लिख लिया, x is equal to 2, और दूसरा क्या आया है, फिर से equal पर click करिए, क्योंकि दो answer आने है न, फिर से equal पर click करिए, y की value कितनी आ रहे, 5 आ रहे, y is equal to कितना हो गया, 5 आ गया, ठीक है, x is equal to 2, y is equal to 5, answer को check करना है, तो x की value 2, पहले equation में रखो, और y की value 5, पहले equation में रख दो, क्या हो जाएगा, 2 into 2, x की value 2 है, plus 3 into y की value कितनी आई है, 5, equal to, जिरा solve करिए, 2, 2 जब 4, 3, 5 जब 15, 15 प्लस 4 कितना हो जाएगा, 19, और यहाँ equation में कितना दिया है, 19 दिया है कि ने, इसका मतलब क्या है, x और y की जो value हमने solve किया है, वो ठीक है, अब इस mode से वापस भी आना पड़ेगा, क्योंकि फिर आप equal करेंगे, on करेंगे, तापको एकदा हम सुरू में लेकर चला जाएगा, बनलब बार बारे चलता रहेगा, हम calculator के previous mode में कैसे है, तो यहाँ पर shift button है, shift है, इस shift को आपने click किया, और उ बार आपने equal button पर इस तरह से दबाया, और आपका calculator previous mode में आ गया, ठीक है, तिस तरह से हम equations को solve कर सकते हैं, और भी calculator से related और दूसरे वीडियो के लिए हम जल्दी आपसे फिर मिलेंगे, चैनल को subscribe करेंगे, और अच्छे-च्छे questions और answers का आनन्द लेते रहे हैं, तब तक